महाराष्ट्र की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर हुआ है और जो sharad pawar आप लोग देखते हैं ना, जिन्हें महाराष्ट्र की राजनीति का चाणक्य कहा जाता है, इनके भतीजे हैं अजीत पवार और इन्हें आप लोग स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। इन्होंने sharad pawar का साथ छोड़कर भारतीय जनता पार्टी बीजेपी का साथ ले लिया और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री डिप्टी सीएम की शपथ ले ली है इन्होंने। तो आज हम लोग अजीत पवार के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे, एक सामान्य जानकारी इनके बारे में देखेंगे। लेकिन याद रखिए, डिप्टी सीएम यानी कि उप मुख्यमंत्री या फिर उप प्रधानमंत्री का पद संविधान में कहीं कोई व्यवस्था नहीं है। क्या होता है कि एक ही पार्टी में आप देखिए दो बराबर कद के नेता हैं तो एक को आप देखते हैं सीएम बना दिया जाता है, दूसरे को डिप्टी सीएम बना दिया जाता है। कुछ और पिक्चर है आप देखेंगे, और ये आप देखिए इनके sharad pawar हैं, ये अजीत पवार आपको देखने को मिल रहे हैं, ये अजीत पवार का परिवार है। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये आपको महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। मुंबई इसकी राजधानी है और आप देखेंगे इसे राज्य कब बनाया गया था, 1 मई 1960 में। और इसकी सीमा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, गोवा से लगती है। विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में आपका महाराष्ट्र फैला हुआ है। क्षेत्रफल में तीसरे नंबर पर, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र का नंबर आता है। ठीक है, अगर हम लोग sharad pawar के भतीजे अजीत पवार का पूरा नाम देखें तो अजीत अनंतराव पवार इनका पूरा नाम है। इन्हें लोग अजीत दादा के नाम से जानते हैं, अजीत पवार के नाम से भी जानते हैं। इनका जन्म 22 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ को होता है। इनके पिता का नाम अनंतराव पवार, इनके चाचा का नाम sharad pawar, इनकी पत्नी का नाम सुनेत्रा पवार है। इनके दो बेटे हैं, एक पार्थ पवार, एक जय पवार। और इनकी शिक्षा की बात करें तो महाराष्ट्र के बारामती में महाराष्ट्र एजुकेशन सोसाइटी से हाई स्कूल की हुई है। मुंबई से इन्होंने कॉलेज की पढ़ाई की हुई है। ये अभी तक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। और इनके करियर की बात करें तो आप देखेंगे 1982 में अजीत पवार पुणे में एक सहकारी चीनी कारखाने के बोर्ड के लिए चुने गए थे 1982 में। उसके बाद ये सक्रिय राजनीति में आ गए थे। 1991 में वो पहली बार महाराष्ट्र के बारामती निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के लिए चुने गए थे। और अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 21 साल हो, कितनी पहले 21 साल थी, अब 18 साल कर दी गई। 18 साल है तो आप देखते हैं कि आप लोग वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे।
हालांकि कुछ समय के बाद जब पीवी नरसिम्हा राव सरकार में sharad pawar को रक्षा मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया तो उस समय ये संसद के सदस्य नहीं थे और इसलिए अजीत पवार ने ये सीट खाली की लोकसभा की और sharad pawar ने इससे चुनाव लड़ा और जीते भी हैं। ठीक है, और इसके बाद वो क्या बने, रक्षा मंत्री पद पर बने रहे। एक आप देखिए नियम रहता है कि अगर राज्यसभा लोकसभा के सदस्य भी नहीं है ना, तब भी आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं, मंत्री बन सकते हैं। राज्यों में अगर आप देखिए विधान परिषद और विधानसभा के सदस्य भी नहीं है ना, तब मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं और मंत्री भी बन सकते हैं, लेकिन छह महीने के अंदर आपको सदन का सदस्य होना जरूरी रहता है। उसी साल अजीत ने बारामती, बारामती सीट से महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव लड़ा और जीता भी। उन्होंने अपनी सीट बरकरार, बरकरार रखी और उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ, दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस में उसी निर्वाचन क्षेत्र से इन्होंने चुनाव जीता। और इन वर्षों में इन्होंने कृषि, वित्त, सिंचाई, बिजली, उप प्रमुख जैसे कई विभागों को संभाला। महाराष्ट्र के मंत्री भी रहे। अजीत अपने करीबी और उनके अनुयायियों के बीच काफी प्रसिद्ध हैं, दादा बड़े भाई के रूप में लोकप्रिय हैं। और आप देखते हैं कि इन्होंने बारामती विधानसभा सीट से दो हज़ार उन्नीस का महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव एक लाख छियासठ हजार मतों से जीता था, जो राज्य में सबसे ज्यादा था। और आप देखते हैं कि कुछ समय के लिए तेईस, तेईस नवंबर, तेईस न, छब्बीस नवंबर दो हज़ार, ये आप देखेंगे तेईस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को अजीत पवार ने sharad pawar की सहमति के बिना भाजपा का समर्थन कर दिया था और सीएम बन गए थे उस समय देवेंद्र फडणवीस, उनके साथ महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजीत पवार बने थे। लेकिन आप देखेंगे कि कुछ समय के बाद इन्हें इस्तीफा देना पड़ा था छब्बीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को, क्योंकि इनके पास बहुमत नहीं था। और ये आप देखेंगे कि फिर से दो जुलाई दो हज़ार तेईस को एनसीपी में टूट के बाद शिंदे सरकार में डिप्टी सीएम बने हैं अजीत पवार। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं और कई लोग कहते हैं कि इन विवादों के कारण, इन विवादों से बचने के कारण आप देखते हैं कि ये कहाँ गए हुए हैं, बीजेपी का साथ इन्होंने लिया है। और इस तरह के आरोप लगते हैं। जब आप लोग इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो आप स्वाभाविक सी बात है कि आपके चाहने वाले भी होते हैं, ना चाहने वाले भी होते हैं। अगस्त दो हज़ार दो में जब वे जल संसाधन मंत्री थे, उन्होंने कथित तौर पर महाराष्ट्र कृष्णा घाटी विकास निगम से लवासा को एक सौ इकतालीस दशमलव पंद्रह हेक्टेयर भूमि लीज पर दी थी, जो sharad pawar का एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। कथित तौर पर एम के भी डी सी और लवासा के बीच हुआ भूमि सौदा बाजार दर से बहुत कम दरों पर निष्पादित हुआ, तो भ्रष्टाचार का आरोप लगा था इसमें। सितंबर दो हज़ार बारह में उन्हें सत्तर हजार, कितना, सत्तर हजार करोड़ रुपए के घोटाले में नामित किया गया था। और यह आरोप महाराष्ट्र के पूर्व नौकर साहब विजय पंधारे ने अजीत पर लगाए थे। इन आरोपों के बाद अजीत को महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम पद से इस्तीफा भी देना पड़ा था। हालांकि क्लीन चिट मिलने के बाद उन्हें बहाल कर दिया गया था। और आपने देखा होगा कि जब देवेंद्र फडणवीस चुनाव प्रचार करते थे तो इन पर डायरेक्ट अटैक भी करते थे और कहते थे कि हमारी सरकार आई तो हम जेल भेजेंगे।
तो देखिए कब कौन कहाँ मिल जाए, ये राजनीति देखिए, राजनीति में कहते हैं ना, स्थायी ना तो दोस्त है ना ही दुश्मन है, कोई भी किसी भी पार्टी में जा सकता है, किसी से भी गठबंधन कर सकता है। अप्रैल 2013 में महाराष्ट्र में एक बड़े सूखे के दौरान उन्होंने इंदौर में एक समारोह में एक विवादास्पद बयान दिया, जिसमें कहा था कि अगर बांध में पानी नहीं है तो क्या हमें उसमें पेशाब करना चाहिए। बाद में अजीत ने कहा थी बयान उनके जीवन की सबसे बड़ी गलती है, माफी भी मांगी थी। अप्रैल 2013 में बिजली कटौती और लोड सेडिंग पर बोलते हुए उन्होंने, मैंने देखा कि अधिक बच्चे पैदा हो रहे हैं, अब जबकि रात में बत्तियां बुझ रही हैं, उसके बाद और कोई काम नहीं बचा। तो इस तरह के विवादित बयान भी देते रहते हैं। ये आप देखेंगे 16 अप्रैल 2014 को अजीत 2014 के आम चुनाव के लिए अपने चचेरे भाई सुप्रिया सुले के लिए प्रचार कर रहे थे। वे बारामती के मसलवाड़ी गांव में थे और उन उसने किसानों को धमकी दी उन्होंने कि अगर उन्होंने सुले को वोट नहीं दिया तो वह उनके गांव में पानी की आपूर्ति काटकर उन्हें दंडित करेंगे। इस तरह का आरोप भी लगा। ये 2 नवंबर 2021 को पवार की संपत्ति 1000 करोड़, जिसमें एक चीनी कारखाना दक्षिण दिल्ली में एक आवासीय संपत्ति, मुंबई के अप मार्केट क्षेत्र में एक कार्यालय, नरीमन पॉइंट में निर्मल टावर माना जाता है, गोवा में एक रिसोर्ट और राज्य के विभिन्न हिस्सों में भूमि शामिल है, कोई स्थायी रूप से संलग्न किया गया था। आयकर विभाग द्वारा इससे पहले अक्टूबर 2021 में दिवंगत ने, ने श्री पवार के रिश्तेदारों और सहयोगियों के आप देखते हैं कि व्यवसाय और संपत्तियों पर कई छापे भी मारे थे। आप देखिए उनके पिता की बात हो रही है। तो इस तरह से आप देखेंगे अजीत पवार की कहानी है, एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं। और किसी भी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं। बाकी आप लोग पढ़ते रहिए, जानते रहिए इनके बारे में।